EasyPass app opening करने के बाद आपने login करना है app में Like this login यह दिखें login हो गया इसके बाद आपने view आल पर क्लिक करना है View All पर क्लिक करने के बाद आप Education पर क्लिक करेंगे और यहां से आप Virtual University स्लेक कर होगे यहां पर आप अपना ID दोगे चलाना ID जो के मेरा 10113881 है आपका जो भी होगा आप वो दोगे चलाना ID देने के बाद आप Get Bill पर क्लिक करोगे Get Bill करने के बाद आपके पास amount, due date, सब कुछ आ जाएगा यहां पर आपने Pay पर क्लिक कर देना है और आपके बास confirmation screen आएगी यह देखें इसके बाद आपने Just Pay Now पर क्लिक करना और आपकी fee पर हो जाएगी एक दफ़ात दिहान रखें याद रखें कि जो चलाना ID होगा वो आपने Exact एक दफ़ा देख लेना है बलकि दो दफ़ात देख लेना है कि आपका आपना वही है जो आपकी fee पर चलाना ID है क्योंकि कि सीओर की fee पर इना प्यान हो जाएगी